बढ़वानी पुलिस ने अवैद्ध मादक पदार्थ के कुल 71 गांजे के पौधे किये जब 10 DPS Act में मामला हुआ दर्च श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदे बढ़वानी श्रीपुनीद गेहलोद ने जिले के सभी थाना प्रभारियों को अवैद्ध मादक पदार्थों के विरूत करी कार्यवाही करने के निर्देश दिये है श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदे बढ़वानी के दिशा निर्देशन में थाना बढ़वानी पुलिस के वारा माफियाओं के विरुध लगतार कार्यवाही की जा रही है इसी परिपैक्ष्य में दिनाक 17 अप्रेल 2023 को बढ़वानी पुलिस को विश्वसनिय मुकबिर ने बस्टेन बढ़वानी में सूचना दिया की राजघाट रोड ग्राम कुकरा रोड किनारे जवार की चरी में खेत मालिक वो उसका साजी गांजे के पौधे बहुत मात्रा में उगय हुए है सूचना पर राजघाट रोड ग्राम कुकरा रोड किनारे पहुचें बाद मुकबिर द्वारा बताये घटना स्थल राजघाट रोड ग्राम कुकरा रोड किनारे एक जवार की चरी वाले खेत में एक व्यक्ती जवार की चरी में पानी से चाही करते मिला जि आशी की गई खेत रगबा करीब एक दशमलब पांच एकर होकर कमर कमर की उचाई तक जवार की चरी बोई हुई हैं जिसमें अलग-अलग जगह पर गांजे की पौधे बोई हुई हैं। खेत में लगे गांजे के पौधो को हमराही पंचानो वह हमराही बल की मदद से मादक पदार्थ गांजे के पौधो को जड़ मिट्टी सहित उखाडे गए। बढ़वानी पेश किया गया है। अवैद मादक पदार्थ माफियाओं के विरूद बढ़वानी पुलिस की कार्यवाही लगातार जारी रहेगी। विशेश भूमिका बढ़वानी ती आई सोनू सिटोले, उपनिरक्षक चीरमल सापलिया, उपनिरक्षक राजीव सिंधो साल, प्रधान आरक्षक 239 जगजो धसिंग, प्रधान आरक्षक 70 शैलिंद्र सिंग, प्रधान आरक्षक 287 प्रशांत मिश्रा, प्रधान आरक्षक मुपीर द्वारा सुचना प्राक्त हुई थी कि राजगाट रोड इस्थी टेक खेत पर अविद गांजे की फसल उगाई गई है। मुपीर द्वारा सुचना प्राक्त है।